हेलो बच्चों, क्या हाल है सबका। चलिए अपने गुरु के साथ चलते हैं trigonometry की दुनिया में आज फिर। देखिए ध्यान से, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है compound Angles. Compound Angles तो आपको लास्ट टाइम पे मैंने बताया भी था, थोड़ा सा हिंट दिया था। compound का मतलब क्या होता है? Angles का एडिशन करना, या तो Angles का क्या करना, सब्ट्रैक्शन करना। या तो Angles को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, या तो एंगल को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट। तो आपको पता है एटलीस्ट हमारे पास टू Angles नीडेड, यानी कि compound compound Angles बनाने के लिए एडिशन या सब्ट्रैक्शन होने के लिए कम से कम मेरे पास कितने एंगल होने चाहिए, दो एंगल होने ही चाहिए। दो से ज़्यादा एंगल भी हो सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ना है, लेकिन कम से कम दो एंगल होंगे तभी किसी का एडिशन या सब्ट्रैक्शन हो सकता है। तो इसी के बारे में हम लोग को आज समझना है। तो कुछ फॉर्मूला है जो पहले आपको ध्यान से लर्न करना पड़ेगा, उन फॉर्मूले को ध्यान से आप समझ लीजिए पहले। Compound Angles में सबसे पहला फॉर्मूला जो आता है वो आता है साइन ए प्लस बी का। ये होता है sine A cos B plus cos A sine B. अगर यहाँ माइनस साइन होगा तो यहाँ बीच में माइनस साइन आएगा। फिर देखिए, फिर अगला आएगा कॉस ए प्लस बी, ये होता है cos A cos B minus sine A sine B. ध्यान से देखिएगा, यहाँ माइनस होगा तो यहाँ क्या आएगा, प्लस आएगा। ठीक है, इसमें थोड़ा उल्टा होता है, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस होता है। फिर तीसरा जो फॉर्मूला हमारे पास उठकर आएगा वो आएगा टेन ए प्लस बी का। ये होता है tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. जब इसमें माइनस आ जाता है तब ये बन जाता है प्लस और माइनस, इसी में आपस में क्या हो जाते हैं, स्विच कर जाते हैं। ध्यान से देखिएगा, tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. फिर एक फॉर्मूला जरूर याद कर लीजिएगा, होता तो ये तीनों के साथ है लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी का फॉर्मूला आप नहीं याद करेंगे कुछ काम चल जाएगा, लेकिन इसका जरूरत पड़ता रहेगा। Tan C minus tan A tan B tan C divided by one minus tan A tan B minus tan B tan C minus tan A टेन सी। ये देखिएगा, पहले तीनों का सम, फिर माइनस तीनों का प्रोडक्ट, फिर वन माइनस सबों के साथ दो दो का प्रोडक्ट, दो दो का प्रोडक्ट है भाई इसमें। अब टेन के फॉर्मूले की एक प्रॉपर्टी थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि डिनोमिनेटर का देखिए हमेशा पहला क्या आ रहा है एलिमेंट, वन आ रहा है। इस बात को बहुत ध्यान से याद रखिएगा, बीच में हमको जरूरत पड़ेगा तो उसको देखा जाएगा। अब सबसे पहला क्वेश्चन अराइज होगा दिमाग में कि इस फॉर्मूले का यूज हम लोग कहाँ करेंगे। तो आपको पता है कि आप लोग को वैल्यू में जो एंगल की वैल्यूज निकालनी जो सिखाई गई है, 0, 30, 45, 60, 90 या इसी के मल्टीपल में जो आगे आते हैं इसी की वैल्यू आपको निकालनी सिखाई गई है। लेकिन किसी के दोस्त ने आपसे आपके पूछ दिया क्या कि साइन 15 डिग्री की वैल्यू बताओ भाई, तो भाई हमारा पोपट हो गया, ठीक है, कि भाई साइन 15 डिग्री की वैल्यू कैसे निकालें हम। तो साइन 15 डिग्री की वैल्यू निकालने के लिए हमको ये वैल्यूज यानी कि ये फॉर्मूले का यूज करना पड़ेगा। तो अब साइन 15 डिग्री है, 15 डिग्री को हम compound करके दो एंगल के फॉर्म में कैसे ले सकते हैं ये हमको सोचना पड़ेगा कि क्या दो एंगल को ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हम लोग 15 डिग्री पा सकते हैं। तो आपका फटाक से आंसर आएगा क्या कि हाँ पा सकते हैं। 45 में से 30 माइनस कर दीजिए या तो 60 में से 45 माइनस कर दीजिए, ये आपका चॉइस है, आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हैं। ठीक है बच्चा पार्टी, ध्यान से देखिएगा। तो अगर हम 45 माइनस 30 करके चले तो देखिए ये लिख सकते हैं sine 15 degree can be written as 45 minus 30। अब ये फॉर्मूले को ध्यान से देखिए, ए के प्लेस पे 45 है और बी के प्लेस पे क्या है 30 डिग्री है। उठा के फॉर्मूला यूज करेंगे तो देखिए क्या बनेगा, sine 45 degree cos 30 minus cos 45 sine 30। सबकी वैल्यू आपको पता है, ये हो जाएगा वन बाई रूट टू, ये हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ये हो जाएगा वन बाई रूट टू, ये हो जाएगा वन बाई टू। एलसीएम लेके लिखेंगे तो आपका हो जाएगा कितना, ये, ये फॉर्मूला हो गया भाई इसका। साइन 15 डिग्री की वैल्यू ये हो गई। अब अगर साइन 15 आप समझ गए हो तो किसी दोस्त ने आपसे आपके कहा कि आप हमको जल्दी से बताइए कॉस 15 डिग्री की वैल्यू, तो इसको मैं 60 माइनस 45 करके निकाल के दिखा देता हूं ताकि आपको वो भी समझ में आ जाए कि दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर एक ही आएगा। कॉस 15 डिग्री अगर आपसे किसी ने पूछा तो आप क्या लिखेंगे इसको, कॉस 45 माइनस 30 या कॉस 60 माइनस 45। दोनों आंसर सेम है क्योंकि दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, 15 डिग्री ही आ रहा है। इसको सॉल्व कर लेते हैं हम लोग। देखिए कॉस 60 माइनस 45 डिग्री, देखिए ये फॉर्मूला, ए के प्लेस पे 60 और बी के प्लेस पे कितना है 45। देखिए यूज करिए क्या हो जाएगा, कॉस 60 कॉस 45। देखो जब माइनस होता है तो क्या आता है, प्लस आता है, तो बीच में प्लस लग गया। फिर साइन 60 sine forty five. Sine sixty degree की वैल्यू आपको पता है कितनी होती है? साइन सिक्सटी डिग्री की value one by two. Cos forty five degree की value one by root two. Sine sixty degree की value root three by two, इसकी value one by root two. LCM लेके सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा? Root three plus one upon two root two. ये देखिए आ गया इसका आंसर। कॉस और साइन अगर आपको क्लियर हो गया हो तो फिर टेन का भी निकाल लेते हैं। टेन का मान लीजिए किसी ने कहा टेन सेवेंटी फाइव डिग्री की वैल्यू बताइए हमको आप, तो सेवेंटी फाइव भी निकाल सकते हैं हम लोग। चलिए ट्राई किया जाए। किसी ने कहा टेन सेवेंटी फाइव डिग्री की वैल्यू निकाल के दिखाइए हमको आप। टेन सेवेंटी फाइव को क्या लिख सकते हैं? Tan forty five plus thirty degree. देखिए इस फॉर्मूले में सेट हुआ, ए के प्लेस पे फोर्टी फाइव और बी के प्लेस पे थर्टी, क्या हो जाएगा? Tan forty five plus tan thirty upon one minus tan forty five tan thirty. सबकी वैल्यू आपको पता है, जैसे जैसे वैल्यू पता है वैसे पुट करते जाइए। One plus one by root three, one minus one by root three. LCM लेंगे तो root three plus one upon root three minus one. चाहिए तो रेशनलाइज कर लीजिए, चाहिए तो मत करिए, रेशनलाइज कर लेंगे ज़्यादा बेटर होगा हमारे लिए। तो आंसर कितना आ जाएगा? Three plus one plus two root three upon two, यानी कि टू प्लस रूट थ्री। ये हो गया टेन सेवेंटी फाइव डिग्री की वैल्यू। अब आपके दिमाग में बातें क्लियर हो गई होंगी कि इस फॉर्मूले का पढ़ने का यूज़ क्या है, कि हम लोग को जो वैल्यूज़ जिन angles की नहीं पता होती है उसकी वैल्यूज़ भी निकालने को हमको क्वेश्चन अराइज कर सकता है। आइए अब आगे थोड़ा एक और क्वेश्चन देखते हैं। और मान लीजिए किसी ने हमसे पूछा कॉस 115 डिग्री की वैल्यू बताइए। कॉस 115 डिग्री की वैल्यू कैसे निकलेगी? Cos 60 plus 45 degree, 105 की डिग्री की वैल्यू निकालते हैं। 60 प्लस 45 डिग्री, तो यह 60 प्लस 45 हो गया हमारा कितना? 105। अब देखिए यहाँ से ध्यान से देखिए, यहाँ पे देखिए किस फॉर्मूले में सेट हुआ, cos A plus B, A के प्लेस पे 60 है, बी के प्लेस पे कितना है 45। चलिए निकालते हैं, cos 60 cos 45 minus sine 60 sine 45। अभी बताया मैंने, अगर प्लस आएगा तो माइनस, माइनस होगा तो प्लस। कॉस में थोड़ा उल्टा होता है, ये वन बाई रूट टू, ये रूट थ्री बाई टू, ये one by root two. LCM लेंगे तो क्या आ जाएगा, one minus root three by two root two. अब ये क्वांटिटी जो आ रही है निगेटिव आ रही है, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि रूट थ्री की वैल्यू कितनी होती है, वन पॉइंट सेवन थ्री टू होती है, याद होगा आप लोग को। तो आंसर क्या आ रहा है मेरा, निगेटिव। अब इसके पीछे का रीजन भी समझ लीजिए, जो प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हो देख लें वीडियो, नहीं तो जो आज देख रहे हैं वो भी समझ लें। हंड्रेड फाइव डिग्री, हंड्रेड फाइव डिग्री का मतलब कौन सा क्वाड्रेंट हो गया, देखिएगा, ये जीरो हो गया, ये 90, ये 180, तो 105 डिग्री कुछ यहां पर आएगा। 105 डिग्री का कौन सा क्वाड्रेंट हुआ? सेकंड क्वाड्रेंट। और एड शुगर टू कॉफी के हिसाब से सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होगा? नेगेटिव होगा, इसीलिए आंसर ये क्या आ रहा है? नेगेटिव में आ रहा है। तो ये भी बात ध्यान से समझे रहिएगा। अब tan A plus B के फॉर्मूले और ए माइनस बी के फॉर्मूले का एक एप्लीकेशन ध्यान से देखिए। Tan A plus B, इसमें हम लेट करते हैं ए की वैल्यू पाई बाई फोर और बी को हम सपोज करते हैं ए। तो थोड़ा देखिए क्या फॉर्मूला बनकर आएगा मेरे पास, tan pi by four plus A. अब इस फॉर्मूले में अगर सब्सटीट्यूट करिए तो क्या बन जाएगा, देखिए tan pi by four plus tan A upon one minus tan pi by four tan A. तो देखिए क्या बनकर आया, one plus tan A upon one minus tan A. तो tan pi by four plus A का फॉर्मूला ये हुआ। तो इसी बेसिस पे आप निकाल सकते हैं tan pi by four minus A का formula one minus tan A upon one plus tan A. देखिए ये फॉर्मूला निकाल सकते हैं आप, तो इसको भी एज ए फॉर्मूला आप लर्न कर सकते हैं। थोड़ा सा और अगर एडवांस के फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं तो एक और चीज देख लीजिए, tan को we can write sine A by cos A, और ये हो जाएगा one minus sine A by cos A, then answer will be cos A plus sine A upon cos A minus sine A. यानी कि cos A plus sine A minus cos A minus sine A, ये किसका फॉर्मूला बनकर आया, tan pi by four plus A का। इसी बेसिस पे इसका भी फॉर्मूला आप निकाल सकते हैं। ये क्या बनकर आएगा, cos A minus sine A upon cos A plus sine A. तो ये फॉर्मूला हो गया tan pi by four minus A का। तो ये फॉर्मूला को देखिए आप किसी तरह भी तोड़ ओढ़ कर अपने हिसाब से भी याद कर सकते हैं। तो इसको ध्यान से याद रखिएगा कि tan pi by four plus A is one plus tan A upon one minus tan A, tan pi by four minus A is one minus tan A upon one plus tan A. ये टेन का फॉर्मूले का बहुत अच्छा एप्लीकेशन है भाई। आइए अब इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस लेते हैं जो आपको नॉर्मली लगभग सारे बुक में मिल जाएगा। देखिए एक क्वेश्चन अराइज किया है कि आप सॉल्व करिए tan sixty nine plus tan sixty six upon one minus tan sixty nine into tan sixty six. थोड़ा टेन ए प्लस बी के फॉर्मूले से रिजेंबल करिए, इसके दिमाग में ए सपोज करिए, इसके दिमाग पे बी।
तो यहाँ पर भी ए आ गया, ये भी क्या हो गया मेरा, बी हो गया। तो देखिए क्या लिखा है, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. Formula हो गया किसका, टेन ए प्लस बी का। दैट मीन्स टेन क्या हो जाएगा, sixty nine plus sixty six, add करेंगे कितना हो जाएगा, tan one thirty five degree. Value याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप क्या कर सकते हैं, tan one eighty degree minus forty five degree. ध्यान से देखिए, zero degree line, one eighty degree line, minus हुआ यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट है। कौन सा क्वाड्रेंट है ये, सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव होता है, साइन एंड कोसेक। तो आंसर क्या आएगा, माइनस वन एट्टी डिग्री। कौन सा लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो कोई चेंजेस नहीं होंगे। क्यों बच्चा लोग, समझ में आ रहा है ना, ये सब बताया जा चुका है आपको, ध्यान से देखिएगा ठाकुर सब लोग, कोई समझने में परेशानी नहीं होनी चाहिए। बहुत आसान सा क्वेश्चन था ये। अब इसका याद होगा, आप प्रीवियस लेक्चर की वीडियोस भी देख सकते हैं जिसमें अलाइड Angles आपको बताया गया है, उसमें आपको समझाया गया कि ये क्यों ऐसा हुआ है। आपको याद फिर से दिला देते हैं कि हॉरिजॉन्टल Angles पे कोई चेंजेस नहीं होते हैं, इसीलिए हम हॉरिजॉन्टल एंगल को चूज करते हैं, ठीक है। बाकी क्वाड्रेंट रूल आप लोग को याद ही होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Sine x minus y cos x minus cos x minus y sine x. इसको दिमाग में आप ए सपोज करिए, इसको बी सपोज करिए। तो देखिए फिर से क्या आ गया, ए आ गया, यहाँ पर बी आ गया। ध्यान से देखिए, sine A cos B minus cos A sine B, किसका फॉर्मूला है, साइन ए माइनस बी का। तो यानी कि ए की जगह क्या डाल देंगे हम लोग, x minus y minus x, x x cut गया, साइन ऑफ माइनस वाई। याद होगा माइनस किसमें किसमें एब्जॉर्ब हो जाता है, कॉस और सेक में। Cos of minus x cos x होता है और sec of minus x sec x होता है। रेस्ट में माइनस क्या हो जाता है, बाहर चला आता है। ध्यान रखिएगा इस बात पर। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में लिख के दिया हम लोग को, if cot alpha is one by two and alpha lying between one eighty to three pi by two and sec beta is minus five by three, beta lying between pi by two to pi, find the value of Tan alpha plus beta. फटाक से आप फॉर्मूला लगाइए, tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. All we know कि हमको चाहिए क्या, टेन अल्फा और टेन बीटा की वैल्यू चाहिए। टेन अल्फा और टेन बीटा की वैल्यू निकलेगी, फटाक से हम लोग यहाँ पुट करेंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा टेन अल्फा प्लस बीटा का। हमको कॉट अल्फा दिया है, अगर कॉट अल्फा की वैल्यू वन बाई टू है तो टेन अल्फा फटाक से निकाल लेंगे, कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, कोई परेशानी नहीं है। एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल होते हैं। अब सेक बीटा हमको दिया हुआ है माइनस फाइव बाई थ्री, अब हमको चाहिए क्या, क्वेश्चन में क्या चाहिए हमको, टेन बीटा चाहिए। तो हम जानते हैं since one plus tan square beta is equals to कितना होता है, सेक स्क्वायर बीटा। सॉल्व करिए इसको आप जल्दी से, तो टेन स्क्वायर बीटा किसके इक्वल हो जाएगा, twenty five by nine minus one. Sec की वैल्यू फाइव बाई थ्री है तो सेक स्क्वायर बीटा किसके इक्वल हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाई नाइन। देखिए यूज कर लिया, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आपको क्या मिलेगा, सिक्सटीन बाई नाइन। तो यहां से टेन बीटा का ऑप्शन दो आ गया मेरे पास, प्लस माइनस फोर बाई थ्री। अब फोर बाई थ्री लें कि माइनस फोर बाई थ्री लें, ये डिपेंड करेगा अल्फा किस क्वाड्रेंट पे लाई कर रहा है। तो देखिए अल्फा किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, pi by two to pi, यानी कौन सा क्वाड्रेंट हो गया मेरा, सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या पॉजिटिव होता है, साइन और कोसेक। इस बेसिस पर टेन बीटा की वैल्यू हम क्या कंसीडर करेंगे, माइनस वाली, माइनस फोर बाई थ्री। तो टेन बीटा की वैल्यू पता चल गई minus four by three, tan alpha की वैल्यू पता चल गई टू। उठा के यहाँ यूज कर लेते हैं तो हो जाएगा कितना, two minus four by three upon one minus two into minus four by three, six minus four by three upon three plus eight by three, ये देखिए कट गया, two by eleven, this will be answer. फिर से ध्यान समझ लीजिएगा, क्वेश्चन में हमको कॉट अल्फा दिया था वन बाई टू और कहा था अल्फा मेरा लाई कर रहा है पाई से लेकर थ्री पाई बाई टू, यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट में। सेक बीटा की वैल्यू माइनस फाइव बाई थ्री दी थी, बीटा बोला था पाई बाई टू से लेकर पाई के बीच में लाई कर रहा है, यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट में। हमसे बोला था find the value of tan alpha plus beta. Tan alpha plus beta की वैल्यू निकालने के लिए हमको फॉर्मूला पता है tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. हम अगर किसी तरह टेन अल्फा और टेन बीटा की वैल्यू पता कर लें, उठा के यहाँ पुट कर दें और सिंप्लीफाई कर लें, हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो कॉट अल्फा हमको दिया हुआ था, उसके रेसिप्रोकल करके मैंने टेन अल्फा निकाल लिया। सेक बीटा दिया हुआ था तो हमने रिलेशन पढ़ा है कि one plus tan square beta is sec square beta, उसको यूज करके मैंने टेन बीटा की वैल्यू निकाल लिया। टेन बीटा में हमारे पास ऑप्शन आ गया, तो फोर बाई थ्री हो सकता है तो माइनस फोर बाई थ्री हो जाएगा। अब डिपेंड करेगा बीटा किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो बीटा हमने देखा पाई बाई टू से लेकर पाई में लाई कर रहा है, यानी कि सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड क्वाड्रेंट में क्या क्या पॉजिटिव होता है, साइन और कोसेक, यानी कि टेन की वैल्यू हमको क्या कंसीडर करनी पड़ेगी, निगेटिव वाली। देखिए फिर हमने सिंप्लीफाई कर लिया।
चलिए अब नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया हुआ है prove that tan 22 plus tan 23 plus tan 22 into tan 23 is equals to 1। ये हमको प्रूव करके दिखाना है। तो ध्यान से देखिएगा, इसको प्रूव करने के लिए हम लोग पूरे सिस्टम को एक ही साथ लेके चलेंगे। ध्यान से देखिए, सबसे पहले आप चेक कर लीजिएगा कि इन दोनों जो दो नंबर्स दिए हुए हैं उन दोनों का प्रोडक्ट भी साथ में दिया है क्या? जो दो angles अलग अलग टेन में दिए हैं उन्हीं दोनों का प्रोडक्ट भी दिया है क्या अलग से? रीजन ये है कि थोड़ा टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला ध्यान से देखिए, क्या था, tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. ऊपर जो सम में है वही नीचे किसके फॉर्म में है, प्रोडक्ट के फॉर्म में है। तो देखिए जिन दो एंगल का हमको क्या दिया है, सम दिया, उसी का प्रोडक्ट भी दिया है। तो हम इस चार्ट को प्रोडक्ट वाले को वन के साथ ट्रांसफर करेंगे। आप पूछेंगे प्रोडक्ट वाले को ही क्यों वन के साथ ट्रांसफर कर रहे हैं, तो उसके पीछे का रीजन आप फॉर्मूले में देखिए थोड़ा ध्यान से। वन के साथ जो प्रोडक्ट वाला है, देखिए वन के साथ कौन सा वाला है, प्रोडक्ट वाला। अब इस क्वांटिटी को इसके नीचे लेते आएंगे, क्या बन जाएगा, tan twenty two plus tan twenty three upon one minus tan twenty two into tan twenty three is equals to one. अब ये देखिए किसी का फॉर्मूला बन गया, सेम है सिमिलर, देखिए क्या बन जाएगा ये, tan twenty two plus twenty three. अब आपको पता है कितना हो जाएगा ये, टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, one equals to one, verify हो गया। देखिएगा ध्यान से, जिसको जो भी समझने में दिक्कत होगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमको गिवन है साइन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू दी हुई है four by five and cos alpha minus beta की वैल्यू दी हुई है ट्वेल्व बाई थर्टीन, और कहा है alpha comma beta both are lying between zero to pi by four, both are lying between zero to pi by four, then find tan two alpha and tan two beta. ध्यान से देखिएगा, अल्फा और बीटा जब दोनों जीरो से पाई बाई फोर के बीच में लाई कर रहे हैं तो ध्यान से देखिएगा, जीरो Alpha pi by four, zero beta pi by four, दोनों को उठा के आप ऐड कर लीजिए, तो जीरो अल्फा प्लस बीटा ये कितना आ गया पाई बाई टू। इसका मतलब अल्फा प्लस बीटा जीरो से पाई बाई टू के बीच में लाई कर गया मेरा। इसका मतलब ये जो क्वांटिटी है किस क्वाड्रेंट में लाई कर गई, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। अब अगर दोनों को माइनस करेंगे तो जीरो आएगा, वो भी फर्स्ट क्वाड्रेंट ही है, यानी कि दोनों के दोनों वैल्यू किसमें लाई कर रही है मेरे फर्स्ट क्वाड्रेंट में। तो ये चीज जानना जरूरी है। रीजन ये है कि हम लोग को चाहिए टेन टू बीटा, तो उस बेसिस पर हमको पता होना चाहिए अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा किस क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। जिस क्वाड्रेंट में लाई करेगा उसके हिसाब से उसकी प्रॉपर्टी फॉलो करनी पड़ेगी भाई। जैसे अभी हम लोग पिछले क्वेश्चन में देखे हैं जिसमें टेन बीटा की वैल्यू मैंने माइनस में कंसिडर की थी, क्यों? क्योंकि बीटा जो था किसमें लाई कर रहा था, सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा था। तो ये चीज ध्यान रहे, सबसे पहले आप क्वाड्रेंट चेक करेंगे कि किस क्वाड्रेंट में अल्फा बीटा या अल्फा प्लस बीटा या अल्फा माइनस बीटा लाई कर रहा है, उसके बेसिस पर सारी वैल्यूज निकलती है। अब देखिए थोड़ा ध्यान से, थोड़ा सा ट्विस्ट है इस क्वेश्चन में, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। टू अल्फा को हम लिख सकते हैं alpha plus beta plus alpha minus beta. ये समझने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको। बीटा से बीटा कट हो जाएगा, फिर से टू अल्फा जनरेट हो जाएगा। अब आप पूछेंगे क्यों अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा के फॉर्म में लिखा है? भाई जेन्युइन क्वेश्चन है, क्योंकि रीजन ये है क्योंकि हमको साइन अल्फा प्लस बीटा और कॉस अल्फा माइनस बीटा, यानी कि एंगल जो दिया है बच्चा पार्टी किसमें दिया है, अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा के फॉर्म में, तो ठाकुर हमको उसी फॉर्म में लिखना पड़ेगा ना भाई, अदरवाइज हमारा आंसर नहीं मिल पाएगा। तो अब देखिए टेन के साथ हमको क्या चाहिए, टू अल्फा के साथ टेन चाहिए, तो दोनों साइड हम क्या ऑपरेट करेंगे, टेन, टेन टू अल्फा, इधर भी टेन ऑपरेट करेंगे हम लोग फटाक से, tan alpha plus beta plus alpha minus beta. अब अल्फा प्लस बीटा को दिमाग में एज ए सपोज करिए, अल्फा माइनस बीटा को एज ए पी सपोज करिए, तो क्या फॉर्मूला बनकर आएगा, tan alpha plus beta plus tan alpha minus beta upon one minus tan alpha plus beta into tan alpha minus beta. यानी कि हमको किसी भी तरह टेन अल्फा प्लस बीटा और टेन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू चाहिए। हमको साइन अल्फा प्लस बीटा पता है लेकिन टेन नहीं पता है, तो हम लोग फटाक से क्या निकालेंगे, कॉस निकालेंगे। तो हमको पता है sine square alpha plus beta plus cos square alpha plus beta will be कितना, वन। तो यहां से अगर cos square alpha plus beta अगर आप निकालना चाहिए तो one minus sixteen by twenty five आएगा, यानी कि कितना हो जाएगा nine by twenty five cos square alpha plus beta. अगर कॉस अल्फा प्लस बीटा निकालना चाहिए तो कितना आ जाएगा, थ्री बाई फाइव। अब आप कहेंगे प्लस माइनस आपने क्यों नहीं लिया, क्योंकि मैंने पहले बता दिया किसमें लाई कर रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब क्या होते हैं, ऑल पॉजिटिव। फर्स्ट क्वाड्रेंट में क्या होता है, ऑल पॉजिटिव, तो निगेटिव आने का कोई चांस है ही नहीं। अब देखिए कॉस अल्फा माइनस बीटा दिया है तो इसी तरह निकाल सकते हैं, sine square alpha minus beta is one minus cos square alpha minus beta.
तो देखिए वन माइनस कितना हो जाएगा, one forty four by one sixty nine, solve करेंगे कितना आ जाएगा ये twenty five by one sixty nine. Square root लेंगे जब साइन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू निकालेंगे आप, कितनी आ जाएगी फाइव बाई थर्टीन। फिर से वही रीजन, क्यों हम लोग पॉजिटिव ले रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। तो देखिए कॉस अल्फा प्लस बीटा पता चल गया, हमको चाहिए क्या था, टेन अल्फा प्लस बीटा चाहिए था भाई ना, किसके इक्वल होता है साइन बाई कॉस। जब दोनों को डिवाइड करें तो आपको क्या मिल जाएगा फोर बाई थ्री। इसी तरह हमको चाहिए टेन अल्फा माइनस बीटा चाहिए, किसके इक्वल होगा ये साइन बाई कॉस। तो जब दोनों डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व। अब ये वैल्यूज उठा के हम लोग यहां पर यूज कर लेंगे। क्या क्या आया मेरे पास, four by three plus five by twelve upon one minus four by three into five by twelve. अब ये आपके लिए होमवर्क, आप अपने घर पे सिंप्लीफाई इसको कर लीजिएगा, जो आएगा वही मेरा आंसर हो जाएगा। फिर से ध्यान से समझ लीजिए, थोड़ा सा क्वेश्चन में ट्विस्ट था, साइन अल्फा प्लस बीटा और कॉस अल्फा माइनस बीटा हमको दिया हुआ था, हमसे बोल दिया था अल्फा बीटा दोनों जीरो से पाई बाई फोर के बीच में लाई कर रहा है। आपको मैंने अभी करके दिखा दिया है, वीडियो थोड़ा थोड़ा रिवाइंड करके देख लीजिएगा, वहां मैंने बताया क्यों अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा मैंने फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई किया। हमसे क्वेश्चन अराइज किया था कि टेन टू अल्फा और टेन टू बीटा कितना होगा, तो टू अल्फा के बारे में बात करें, टेन तो बात की बात है, टेन तो टू अल्फा के साथ ऑपरेटर है, तो टू अल्फा के बारे में बात करें तो two alpha can be written as alpha plus beta plus alpha minus beta. अब इसको हम लोग के साथ टू अल्फा के साथ हमको चाहिए था टेन, मैंने टेन ऑपरेट किया दोनों साइड। अब अल्फा प्लस बीटा को दिमाग में मैंने कहा ए सपोज करिए, अल्फा माइनस बीटा को दिमाग में सपोज करिए as a B, tan A plus B का formula tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, formula लग गया। हमको टेन अल्फा प्लस बीटा और टेन अल्फा माइनस बीटा चाहिए, हमको दिया साइन और कॉस दिया है, साइन से मैंने कॉस निकाल लिया और कॉस वाले वैल्यू से मैंने साइन निकाल लिया, और हम जानते हैं टेन किसके इक्वल होता है साइन बाय कॉस, उससे हमारा टेन निकल आया, टेन की वैल्यू उठा के इसमें इंसर्ट कर दिया, हमारे पास डिजायर्ड आंसर आ गया। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। आइए अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे राइज किया है tan pi by four plus x upon tan pi by four minus x is equals to one plus tan x upon one minus tan x का होल स्क्वायर। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। लेफ्ट हैंड साइड इसका उठाया मैंने, tan pi by four plus x का फॉर्मूला भी आपको लिख के मैंने दिया था। देखिए one plus tan x upon one minus tan x, इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा one minus tan x upon one plus tan x.
स्विच कर लीजिए जो जहां जाता है, वन प्लस टेन एक्स का whole square upon one minus tan x का होल स्क्वायर, क्या हो जाएगा one plus tan x upon one minus tan x पूरे का क्या होल स्क्वायर, जो कि मेरा क्या हो गया राइट हैंड साइड। देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन में बस कॉन्फिडेंस रखिए, बहुत ध्यान से करिए, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है इसमें। चलिए अगले पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कहा है prove that tan seventy degree equals to tan twenty plus two tan fifty degree. Tan seventy degree equals to tan twenty plus two tan fifty degree. देखिएगा ध्यान से, सेवेंटी डिग्री को हम लोग ट्वेंटी प्लस फिफ्टी के फॉर्म में ब्रेक कर सकते हैं। तो मेरा पहला स्टेप यही, सेवेंटी डिग्री को हम लिखेंगे क्या, ट्वेंटी डिग्री प्लस फिफ्टी डिग्री। अब देखिएगा, अब सबसे बड़े एंगल को ही हमेशा छोटे एंगल के फॉर्म में ब्रेक किया था, ये ध्यान रखिएगा दिमाग में हमेशा, जो सबसे बड़ा एंगल होता है उसी को चेक करते हैं क्या बाकी जो दोनों एंगल दिए हैं, दो या तीन एंगल दिए हैं, उनके सम या डिफरेंस के फॉर्म में ब्रेक हो सकता है कि नहीं। तो यहाँ पे सम के फॉर्म में ब्रेक हो सकता था, तो मैंने इसीलिए इस तरह से ब्रेक किया है, क्योंकि हमारा टॉपिक ही क्या है, compound Angles, यानी कि सम या डिफरेंस के फॉर्म में ब्रेक होना चाहिए। अब टेन सेवेंटी के साथ टेन चाहिए, इधर भी ऑपरेट किया मैंने टेन, इधर भी ऑपरेट किया मैंने टेन, फिर टेन ए प्लस बी का formula tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, ये हो जाएगा tan seventy degree. Cross multiply करने आपको आता है, कुछ नहीं होगा तो अपॉन वन लेंगे, तो देखिए tan seventy degree minus tan twenty degree tan fifty degree tan seventy degree tan twenty degree tan fifty degree. ध्यान से देखिए, ये आ गया मेरा क्रॉस मल्टीप्लाई करके। अब थोड़ा ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर टेन सेवेंटी डिग्री को हम लिख सकते हैं कितना, tan ninety minus twenty, tan ninety minus twenty कितना हो जाएगा, कॉट ट्वेंटी, यानी कि टेन सेवेंटी किसके इक्वल है, कॉट ट्वेंटी के। तो ध्यान से देखिए, बस यही वैल्यू यहाँ यूज कर देते हैं हम लोग, tan twenty tan fifty cot twenty tan twenty tan fifty. अब ध्यान से देखिए, कॉट ट्वेंटी और टेन ट्वेंटी आपस में क्या हो गए, कैंसिल आउट हो गए। रीजन आपको पता है दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, रेसिप्रोकल। तो यहाँ टेन सेवेंटी बचा, टेन फिफ्टी उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, tan twenty plus two tan fifty degree. देखिए ये हमको प्रूव करना था, आगे प्रूव हो गया।
चलिए फिर से ध्यान से समझ लीजिए क्वेश्चन को। Tan 70 degree equals to tan 20 plus two tan 50 prove करना था। तो जो सबसे बड़ा एंगल होता है उसी को हम लोग ब्रेक करते हैं स्मॉलर दो में, एडिशन या सब्ट्रैक्शन जैसे भी चल जाए। अब सबसे बड़ा होगा तो हमेशा एडिशन के फॉर्म में ही आएगा, वो स्मॉल सब्ट्रैक्शन के फॉर्म में आएगा नहीं, तो एडिशन के फॉर्म में टूट गया। 70 के साथ हमको टेन चाहिए था, इसलिए मैंने दोनों साइड टेन ऑपरेट कर दिया। इधर टेन ए प्लस बी का formula tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया गया। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ के बाद थोड़ा सा ट्विस्ट था, टेन सेवेंटी को हम लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस ट्वेंटी, इसके बेसिस पर ये आ गया। अच्छा, आप यहाँ से थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टेन में कोई भी दो एंगल है, अगर इन दोनों का सम अगर 90 आता है तो इसकी वैल्यू 1 होती है। तो यानी कि अगर angles मेरी क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री है टेन में, तो उसका प्रोडक्ट कितना आता है, 1। तो देखिए यहां पर 20 और 70 का सम कितना आएगा, 90, यानी कि कॉम्प्लीमेंट्री हो गया। कॉम्प्लीमेंट्री होते ही इन दोनों का प्रोडक्ट कितना हो जाता है, 1। विथ रीजन आपको मैंने बता दिया, ठीक है, समझने में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगर इसका भी प्रूफ आपको देखना है तो यहीं से देख लीजिए प्रूफ इसका भी ध्यान से। यहां से बी की वैल्यू कितनी आएगी, 90 माइनस ए यूज कर लेते हैं हम लोग, tan A into tan 90 minus A. ध्यान से देखिएगा बच्चा पार्टी, ये तो टेन ए ही रह गया और ये क्या बन गया, कॉट ए, इसकी वैल्यू कितनी हो गई, 1 हो गई। तो ध्यान से देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इस पे बनते हैं। आइए इसी पे बेस्ड एक क्वेश्चन आया हुआ है आपके मेंस में, उसको भी करके आपको दिखाते हैं। कितना इजी सा क्वेश्चन था, बस डराने के लिए आपको दिया गया था। देखिए tan one, tan two, tan three, tan four, so on, tan eighty eight, tan eighty nine, इसका प्रोडक्ट पूछा था आपसे। और भी एक टर्म लिखना चाहिए तो लिख लीजिए, टेन एट्टी सेवन भी लिख लीजिए। इसका प्रोडक्ट पूछा था आपसे कि इसका प्रोडक्ट बताइए कितना होगा। तो ध्यान से देखिए, अभी मैंने बताया है कि अगर टेन में दो एंगल का सम क्या आएगा मेरा, कॉम्प्लीमेंट्री, तो उसका वैल्यू कितना हो जाता है, 1। तो ये भी 1, ये भी 1, ये भी 1, तो यानी कि टेन फोर्टी फोर होगा, tan forty five, tan forty six, ये बीच के तीन टर्म होंगे। साइड में tan eighty seven, tan eighty eight, tan eighty nine, इधर इधर आएंगे तो tan one, tan two, tan three, ये आ गया। तो पहला और आखिरी का प्रोडक्ट हो गया 1, दूसरा और सेकेंड लास्ट का प्रोडक्ट हो गया 1, तीसरा और थर्ड लास्ट का प्रोडक्ट हो गया 1, फिर इसका और इसका भी प्रोडक्ट हो गया वन। बचा क्या खाली मेरे पास, टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव खुद कितना होता है, वन। तो one into one into one so on, one into one, one को कितने बार भी मल्टीप्लाई करें आंसर क्या आता है, वन ही आता है। ध्यान से देखिएगा, इसलिए मैंने सेम फिगर के अंदर किया है कि जिनका प्रोडक्ट वन होगा, ताकि आप देख के समझ जाइए किन किन दो क्वांटिटीज का प्रोडक्ट वन है। चलिए तो आज का वीडियो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग शुरू करेंगे उसमें हम लोग पढ़ेंगे conversion of products into sum और डिफरेंसेस। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे कि trigonometry का प्रोडक्ट को हम लोग कैसे सम या डिफरेंस के फॉर्म में ब्रेक कर सकते हैं, और इसका रिसीव इसका अपोजिट भी। क्या चीज, कन्वर्जन ऑफ सम और डिफरेंस इनटू किसमें, प्रोडक्ट्स में। किसमें, प्रोडक्ट्स में। दोनों टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रोडक्ट को सम या डिफरेंस में कैसे लिखेंगे, सम या डिफरेंस को प्रोडक्ट में कैसे लिखेंगे। और लेकिन इससे पहले हम लोग करेंगे सम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, some questions on compound angles. इससे पहले हम लोग ये डिस्कस किया जाएगा, ये हमारा मेन टॉपिक रहेगा। पहले हम लोग ये पढ़ चुके हैं, इसके कुछ क्वेश्चंस ट्राई कर लिए जाएंगे और जो आपके लिए और टफ टफ होंगे ताकि और आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। चलिए तब इसी के साथ आज का वीडियो एंड करते हैं। घर पर रहिए, सेफ रहिए, बाकी गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को फॉलो करते रहिए।